आज मैं हूं संबलपूर एस्टिप के पास काम था संबलपूर में एक्चुली PC लेना है समीत के लिए तो समीत है साथ में और साथ में आये हैं PC लेंगे संबलपूर से लेकिन संबलपूर हम आ रहे थे तो मैंने सोचा एक अलगी रूट में जाते हैं जो की कम ही लोग को पता है जो की हो गया आपका संबलपूर एस्टिप के साइट से जाओगे तो आपका डाइक देखने को मिलेगा आप हिराकूत का जो है डेम का ब्यूटी भी का आनन्द यहां से उठा सकते हो तो हम लोग अभी रुके हुए हैं संबलपूर एस्टिप के पास यहां पर रुके हुए हैं क्योंकि यहां का जो भीव आ रहा था तो यहां पर देख रहे थे तो एक भाईया हमको मिले जो के नाओ में बंचली पकट रहे थे तो मैंने उनको रिक्वेस्ट किया कि भाईया आपके नाओ में थोड़ा हमें भी बेठाए सो मान गये हैं मैं आपको दिखाता हूं अभी यह देखे नाओ यह रहा तो अभी बैठेंगे नाओ पे और नाओ के अंदर से में आपको सीन्स द घ्राकट नाओ के पानी में पहली बार बैट रहाओ मैं मैं जो हम पड़ा करता था है स्कुल में था जब तब जिस जगह पे में पढ़ा करता था वहां जाने के लिए बीच में नदीं था तो हम लोग नाओ पर बैठके уPart यह करते थे और यहां का सीन्स त्षूरा मसती और लोग वहाँ पे भी मचली पकड़ रहे हैं नाओ के सायता से और हम लोग अपना गाड़ी को वहाँ पे छोड़ दिये हैं और वह रहा संबलपूर का यहां का जो बैठने के बाद नाओ पे बैठने के बाद हम लोग वो जो रास्ता है उस रास्ते से जाएंगे हमारा जो डेम का राइट डाइक को तो समीत यहां पे कैसा लग रहे हैं आपको नाओ पे बैठके हम लोग यहां पे नहीं सोचे थे जो मान यह बहुत मजा आ रहा ह सब्लैक नहीं हुँ एक बार की किना वैटा हूँ लेकर अगर आप यहां पर आ रहे हो तो ट्राय करना नाव पर बैठने के लिए बहुत अच्छा एक्स्पिरेंस होगा मेरे अगर आप हिराकुद डैम आ रहे हो तो डैम पे उतना मज़ा नहीं आएगा मेरे हिसाब से जितना मज़ा यहां पर आ रहा है एक्षली क्या होता कि हम डैम में जो जाते हैं देखने के लिए वो दूर से देखते हैं तो उतना जीचे जड़ा नहीं आता है वहां से लेकिन यहां पे हम लोग, पुरा पानी, देख़ें पूरा पांई पास में हैं, हैमके पानी में बैठे हुए हैं, सो अलग ही फील आ रहा है यहां पे, तो अगर आप यहां पे आ रहे हो, तो देखेगा पास में, अगर कोई मचली पकड़ रहोंगे नाव में तो उनसे बात की जगा अगर वो मानगे तो चांदी है आपका नेक्स टाइम आएंगे तो और अंदर जाने की कोसिस करेंगे अभी जो भाईया हैं यहां के जो मचली पकड़ के बेश दिये हैं नहीं यहां को दिखाता है यहां का Ahora नहीं भी आभी नहीं हो पाइगा भी यहां से निकलेंगे और जाएंगे तो गापर आपको मैं सा भी मिलाऊंगा तो मोसा यहां पितना पर के बिकारे कमा लेते हैं यह रुप हो यह जन्य में स約 8 णआप गड़ा तक हो जाता है ना यहाप मचली पकड़ रहे हैं कृछले मचले फर्वा कर यहां से ज्याद अभी जो ड्या मचल कर पर चापم इला तक गाई जी भी तुमा नाम सजाई गिते हो जी जी भी गिते मो जी जी भी से नुआ नुआ गिता गाउती भी से नुआ नुआ गिता गाउती भी तुमारी प्रसंसा करूती भी मोसा भाई भाई अभी हमने नाव पे बैठ ले आ है बहुत मजाया यहाँ पे नाव पे बैठ के तो अभी चलते हैं जो हिराकुत जैम का राइट डाइक के तरफ बहुत मैं जो जो पे प्रस्दाइब गिता जो हिरा टार जो हिरा गाइक के तरफ जो हिराकुत जैम का रहुत पिता गग्राइक के तरफ करो आड़ने कि अचल लोग जाड़ा कि अचल लोग है हुआ हम लोग आचुके हैं डैम के राइट डाइक पे और यहां पे चोड़ा सा कैनाल है चोड़ा नहीं बड़ा कैनाल है हिराकुत डैम का ही है मैं आपको अभी दिखाता हूँ यह देखिए समीध ंचे जाएंगे में अगर मूड अच्छा वा तो नीचे साघिये आपको दिखाएंगा नीचे याख़ाऊंगा दिखाऊंगा जो डैम का जो पानी जा रहा है केनाल और यहां से पानी चौड़ा जा मैं आपको वहां का सौट दिखाता हूँ यह देखिए वहां से पानी छोड़ते हैं हाला कि अभी बंद है यह नहीं तो मैं दिखाता आपको यहां पे भ्यू देखिए पुरा मस्द भ्यू आ रहा है अगर आप डेम के तरप जाओगे डेम के साइड में जाओगे आप तो डेम के ऊपर से आपको ऐसा भ्यू नहीं दिखेगा अगर आपको हिराकुत का जो कि डाइक नहीं देखा तो आप संबलपूर आए क्यूं यह बताए मुझे स्मीद नीचे जाएंगे अभी तो गाइस अभी हम लोग जा रहे हैं जो सासन कैनाल है नीचे जा रहे हैं और नीचे से आपको ब्यू देखाएंगे ओके तो आप वीडियो में बने रही है है तो गाइस हम लोग पूंच चुके हैं केनाल के नीचे यहां पर कुछ लिखा हुआ है तो मैंने सुझा आपको दिखा दूं सासन केनाल लिखा हुआ है तो चलते हम अभी केनाल के पास घजा यह देखिए होगे हमारा सासन कैनाल गाइज वहां पर देखिए वहां पर कुछ लगाए हुए हैं वहां से मचली पकड़ रहे हैं तोड़ा टाइम रुका तो मैं आपको दिखा दूंगा लेकिन देखिए पुरा पानी का फ्लो देखिए आप बहुत ही तेजी से आ रहा है यहां से गिरे तो पता नहीं क्या होगा बहुत ही डेंजर लग रहा है यह अगर आप यहां पर आओगे देखने के लिए तो थोड़ा सापधानी बढ़ती है गाओके कि यह रहा सासन केनाल नीचे जा रहा है कि समीत भई साब वहां पर खड़े होके देख रहे हैं कि समीत हमने तो आपको दिखा दिया यहां का जो कैनाल था अभी चलते हैं सम्बलपूर बहुत लेट हो चुका है हमें वहां से समीत का PC बील्ड भी करवाना है सो मैं आपको डाइरिक्ट सम्बलपूर में मिलता हूँ ओके अभी आ चुके हैं अंबे कंपूटर के अंदर अभी हमारा PC बील्ड हो रहा है PC कंप्लीट होगा बील्ड होने के बाद आपसे मिलूंगा अभी थोड़ा वेट कर रहे हैं तो आपसे बाद में बात करता हूँ सो गाइस हमने PC ले लिया है अभी घर के लोट रहे हैं और इसका प्राइस था कितना पड़ा उसके बारे में एक डीटेल्स वीडियो आएगा अगर आप चाहते हो तो कमेंट में बताना तो आज का वीडियो को अहीं प्रेंड करते हैं उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना कुछ वह तो कमेंट करके बताना तो फिर मिलेंगे किसी और एक नए जगह पर किसी और एक नए टॉपिक के साथ तब तक के लिए बाए बाए एंड टेक क्यार और गाइस यह बरीज बताना नव के